हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे 8thpaycommission को लेकर। दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है आठवें वेतन आयोग को लेकर दोस्तों, और आठवें वेतन आयोग पर, आठवें वेतन आयोग के गठन पर पीएम मोदी को लिखा गया पत्र। और दोस्तों पत्र लिखने का कारण क्या है? अगर आठवां वेतन आयोग नहीं लागू होता तो जवानों, जेसीओ सबका बड़ा नुकसान होने वाला है, क्योंकि आठवें वेतन आयोग जो है, जैसे 7thpaycommission में जो है ऑटोमेटिकली बहुत सारी चीज़ें फिक्स हो गई थी और वेट किया जा रहा था कि आठवें वेतन आयोग में जो है Fitment Factor को जो है 3.68 किया जाएगा। तो दोस्तों आठवें वेतन आयोग पर सरकार की तरफ से क्लैरिटी आई है कि आठवां वेतन आयोग नहीं लागू होने जा रहा है, और उसके पीछे रीज़न ये है कि अभी तक आठवें वेतन आयोग का कोई भी काम शुरू नहीं हुआ, इस पे अभी तक कुछ भी जो है कोई काम शुरू नहीं हुआ है। अदरवाइज़ जो है जनवरी 2024 जो है राइट टाइम था जबकि इसकी प्रिपरेशन शुरू होगी। तो आठवां वेतन नहीं आगे आयोग नहीं लागू होगा तो क्या होगा उसमें? <clears throat> सरकार कोई नए फॉर्मूले को देख रही है कि किस बेस पे जो है जो केंद्रीय कर्मचारी हैं उनके वेतन को बढ़ाया जाए अगर आठवां वेतन आयोग लागू नहीं होता तो। लेकिन दोस्तों इससे जो है केंद्रीय कर्मचारी खुश नहीं है और इसी को देखते हुए जो है पीएम को पत्र लिखा गया है कि अगर आठवां वेतन आयोग लागू नहीं होता तो राष्ट्रव्यापी आंदोलन होगा। तो दोस्तों आंदोलनों की जो लाइन है उसमें एक और आंदोलन जुड़ जाएगा। ऑलरेडी एमएसपी, ओआरओपी इन सब पे जो है आंदोलन चल रहे हैं, इन सब पे जो है ओआरओपी की विसंगतियों पे चल रहे हैं। एक और चीज़ जो है अगर आठवां वेतन आयोग नहीं होता उसका भी जो है डेडलाइन दोस्तों 2024 जनवरी दे रखा है, तो 24 जनवरी तक जो है, जनवरी 2024 तक जो है इसको इम्प्लीमेंट करने की बात की है। मतलब इसके ऊपर कोई फैसला आ जाए कि इम्प्लीमेंट हो रहा है कि नहीं, तो ये ज़रूरी है कि दोस्तों जो है जनवरी 2024 तक जो है इसको जो है इसके बारे में कोई फैसला आना चाहिए। तो दोस्तों ये मंडे का ही है, अमर उजाला का अपडेट है कि अगर आठवां वेतन आयोग के गठन पर जो है पीएम मोदी को जो है पत्र लिखा गया है, और अगर ये गठन नहीं होता तो जो confederation of central government employees हैं एंड वर्कर्स के महासचिव जो है उन्होंने पत्र में लिखा है कि आठवें वेतन आयोग गठन की सही समय है और केंद्र कर्मचारी सरकार के रीढ़ की तरह होते हैं, ये कर्मचारी सरकार की नीतियों को आम जन तक पहुंचाने का काम पूरी तन्मयता से करते हैं। तो दोस्तों दूसरी पिछली बार 2016 को जो है टाइमली जो है सातवां वेतन आयोग गठन हो गया था, तो आठवां वेतन आयोग का गठन भी किया जाए और साथ ही साथ जो Fitment Factor है उसको 3.68 किया जाए।
दोस्तों, ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.